दोस्तों, नमस्कार। आज mobile की जो यूजेज हैं, उसकी जो बीमारी है, उसकी जो लत है, दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। खासकर न्यू जनरेशन इसके बगैर नहीं रह सकती है। हमने बहुत देखा है कि छोटे छोटे बच्चे भी आजकल mobile चलाते हैं। माँ बाप सोचते हैं कि ये बच्चा रो रहा है तो उसको mobile दे दो, वो गाना सुन लेगा और बिजी रह जाएगा, हमें तंग नहीं करेगा। जबकि ये बीमारी धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। अमेरिका में ये सर्वे किया गया है कि अगर कोई गाड़ी चला रहा है शराब पीकर तो उसका जो दिमाग होता है वो बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं देता है। उसका दिमाग सड़क पर नहीं होता है। इसी तरीके से अगर कोई गाड़ी चला रहा है और mobile पर बात कर रहा है तो उसका भी पूरा ध्यान सड़क पर नहीं होता है। यानी कि अगर कोई इंसान गाड़ी चलाते हुए mobile से बात कर रहा है तो वो अपने कहीं ना कहीं रोड एक्सीडेंट कर सकता है, क्योंकि वो पूरा दिमाग उसका दूसरी तरफ होता है, सड़क पर नहीं होता है, गाड़ी चलाने में नहीं होता है। काफ़ी इसमें सर्वे भी हुए हैं। मतलब समाज के लिए, हमारे लिए काफ़ी बीमारी हो गई है कि समाज को ये सोचने की ज़रूरत है, बच्चों को सोचने की ज़रूरत है, जो जनरेशन है उनको सोचने की ज़रूरत है कि हमें किस तरीके से इसमें बचना चाहिए। ये एक नशा हो गया है। अमेरिका के आधे लोग मानते हैं कि mobile के बगैर उनकी ज़िंदगी काफ़ी अधूरी है, यानी कि mobile के बगैर वो नहीं रह सकते हैं। आज दुनिया की पॉपुलेशन 800 करोड़ के आसपास होने जा रही है और उसमें से साढ़े तीन सौ करोड़ लोग हैं जो smartphone का इस्तेमाल करते हैं। ये भी बताया जाता है कि दुनिया में टॉयलेट जो हैं वो कम है, लेकिन smartphone ज़्यादा हैं। यानी कि सर्वे जो बताता है, जो डेटा बताता है, उसके हिसाब से साढ़े तीन सौ करोड़ लोगों में से दो सौ इकतीस करोड़ यानी 66 परसेंट लोग इसकी लत के शिकार हैं। यानी कि smartphone उनके हाथ में होना ही ज़रूरी है। यानी कि आज की डेट में तीन में से दो लोग इसके शिकार हैं। हम किस तरफ जा रहे हैं ये आप सोच सकते हैं। दस में से सात लोग हमेशा mobile लेकर साथ में सोते हैं। mobile के बिना उनको नींद नहीं आती है। आप सोचिए ये कितना ख़तरनाक हो सकता है। चार में से तीन लोग ऐसे होते हैं जो टॉयलेट जाते हैं फ्रेश होने के लिए, लेकिन mobile साथ में लेके जाते हैं, smartphone साथ लेके जाते हैं, उनको उसके बगैर फ्रेश नहीं हो पाते हैं। इतनी लत लग गई है लोगों को, उनको कभी कभी ऐसा लगता है कि फ़ोन बज रहा है, पॉकेट में बार बार निकाल के चेक करते हैं, बार बार देखते रहते हैं उसको, वाइब्रेट उनको लगता है वाइब्रेट हो रहा है। ये हमारे उनके जो ब्रेन पे कितना इम्पैक्ट कर रहा है। और हर पांचवें बंदे ने ये माना है कि वो एक हफ्ते तक बिना शूज़ पहने रह सकता है, लेकिन mobile के बगैर नहीं रह सकता है। तो ये भी एक बहुत गलत बात है। इंसान एक दिन में कम से कम पंद्रह से सोलह बार हंसता है, लेकिन mobile इससे दस गुना देखता है। पाँच में से तीन लोग ऐसे हैं जो हर घंटे, हर आधे घंटे बाद mobile देखते रहते हैं। आधे से ज़्यादा यूज़र ऐसे हैं जो फ़ोन को स्विच ऑफ नहीं करते हैं, यानी कि वो स्विच ऑफ करना ही नहीं चाहते हैं। उनका फ़ोन कभी भी आ सकता है, नोटिफिकेशन कभी भी आ सकता है, फ़ोन हो सकता है किसी बैटरी की वजह से डाउन हो जाए, बंद हो जाए, पर वो स्विच ऑफ नहीं करते हैं। आधे से ज़्यादा जनसंख्या ऐसा करती है। पाँच में से दो लोग ऐसे हैं जो रात में नींद खुलने के बाद फ़ोन चेक करते हैं, टाइम चेक करते हैं, नोटिफिकेशन चेक करते हैं। तो आप सोचिए कि उनको पूरी नींद कैसे हो पाएगी। चार में से तीन लोगों ने माना है कि कभी ना कभी गाड़ी में चलते वक्त उन लोगों ने मैसेज टाइप करके भेजा है। आप सोचिए कितना ख़तरनाक है ये कि रोड एक्सीडेंट के अंदर कितनी बड़ी हिस्सेदारी हो सकती है ऐसे लोगों की जो गाड़ी चलाते वक्त मैसेज टाइप करके भेजते हैं।
पेरेंट्स भी ये मानते हैं कि हम बच्चों को डांट जो पड़ती है, वो हर तीसरी डांट जो होती है, वो सिर्फ फ़ोन यूज़ करने की वजह से होती है, क्योंकि वो हमेशा चेक करते रहते हैं बच्चा फ़ोन पे क्या कर रहा है। ये बहुत ख़तरनाक चीज़ होती जा रही है। mobile को इस्तेमाल करना अच्छी बात है, mobile हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन गया है, लेकिन हम जो mobile यूज़ कर रहे हैं उसकी वजह से हमारी लाइफ ख़राब हो रही है, उस पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। नाइन्टी परसेंट पेरेंट्स ये मानते हैं कि वो बिजी रहने के कारण या उनके केयर टेकर जो रखते हैं उनको, वो बिजी रहते हैं अपने mobile पर, उसकी वजह से उनके बच्चों को ज़्यादा लत लग गई है। मतलब वो एडिक्ट हो चुके हैं smartphone के, क्योंकि उनको टाइम नहीं दे पाते पेरेंट्स। साठ परसेंट लोग ये मानते हैं कि जब नोटिफिकेशन आता है तो लोगों लगता है लोगों को कि फटाफट से देख लेना चाहिए, मतलब इमीडिएटली वो रश करते हैं, फ़ोन खोलते हैं और मैसेज का जवाब देने की कोशिश करते हैं। पचास परसेंट बच्चे ऐसे हैं, आधे बच्चे ऐसे हैं जो उठने के बाद में कम से कम पाँच मिनट तक mobile इस्तेमाल करते हैं। कम से कम पाँच मिनट तक वो इस्तेमाल करते हैं, उसमें मैसेज देखते हैं, नोटिफिकेशन देखते हैं, फिर उसका जवाब देते हैं, फिर वो उठते हैं। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो अपने दोस्तों के साथ बैठे ज़रूर होते हैं, लेकिन दिमाग हमारा उनका smartphone पे ही रहता है, घूरते रहते हैं कि कोई ना कोई मैसेज आएगा या कोई कॉल आ सकती है। अस्सी परसेंट लोग ऐसे हैं जो किसी से बात भी कर रहे होते हैं और साथ साथ mobile को यूज़ भी कर रहे होते हैं, यानी कि मल्टीटास्किंग काम कर रहे होते हैं, मल्टी टैलेंटेड होते हैं, जो कि एक इंसान का दिमाग ज़्यादा जगह नहीं रह सकता, लेकिन वो ऐसा कर रहे होते हैं। अगर इसी तरीके से चलता रहा तो इंसान करीब पाँच से छः साल अपनी ज़िंदगी के Social Media पर ही बिताएगा, क्योंकि ज़्यादातर टाइम हम लोग दो तीन घंटे रोज़ अगर mobile पर बिता रहे हैं तो हमारी लाइफ के पाँच छः साल अगर मीडिया मीडिया पर ही बिताएंगे, Social Media पर ही बिताएंगे। अधिकतर smartphone के जो गुलाम हो चुके हैं लोग, वो भूल चुके हैं कि एक्चुअली रियल लाइफ कैसी होती है, क्योंकि हम लोग अपने कमरे में बैठे रहते हैं। अगर आप कभी mobile भूल गए घर में तो आपको लगता है कि कोई ना कोई ज़रूरी चीज़ ऐसी है जो छूट गई है घर में, इसके बगैर हमारा बहुत काम छूट जाएगा, हमारा business में नुकसान हो जाएगा। नींद आती नहीं है, नींद खुलने पर हमें टाइम देखना पड़ता है, लेकिन सुबह अलार्म बजता है तो हम उठ नहीं पाते हैं। यानी कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो mobile, आधे से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो mobile को चार से चार, चार से पाँच फीट से ज़्यादा दूर रखने भी नहीं देते। उनको लगता है कि ये बहुत ज़रूरी चीज़ है जो उनके पास में ही रहनी चाहिए। लोग मानते हैं, लोग ये मानते हैं कि mobile की वजह से, smartphone की वजह से उनकी जॉब और उनकी रिलेशनशिप में काफ़ी नुकसान हुआ है। यानी कि वो ज़्यादातर टाइम mobile फ़ोन को देते हैं, इसलिए उनके रिलेशनशिप में काफ़ी नुकसान होता है उनको। ये जितना भी सर्वे किया गया, डेटा लिया गया, नेट से लिया गया है, थोड़ा बहुत ऊपर हो सकता है, थोड़ा बहुत नीचे भी हो सकता है, लेकिन आप सच्चाई को नहीं झुटला सकते कि दुनिया किस तरफ जा रही है। काफ़ी देशों में तो ऐसा भी हो गया है कि mobile फ़ोन का addiction का ट्रीटमेंट शुरू हो गया है। लोग इसको बीमारी मानते हैं, उसका इलाज करा रहे हैं। लोगों को पता ही नहीं है कि वो किस बीमारी में पड़ चुके हैं और कितने गुलाम होते जा रहे हैं। अगर यही हाल रहा तो जैसे सिगरेट की डब्बी पर वार्निंग लिखी होती है, वैसे mobile फ़ोन के डब्बे पर भी एक वार्निंग लिखनी पड़ेगी कि smartphone मेंटल पीस के लिए कितना हानिकारक है। हो सकता है सरकार आने वाले टाइम में कोई कानून भी बना दे।
मेरा एक सवाल है, जब आपके पास mobile नहीं था तो आप सोने के वक्त क्या चीज़ थी जो आपको डिस्टर्ब करती थी? कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए। आई थिंक कोई भी ऐसी चीज़ नहीं थी जो आपको डिस्टर्ब करती थी, क्योंकि पहले जब बच्चा पढ़ता था माँ बाप देखने जाते थे कि उसके दोस्त उसको डिस्टर्ब तो नहीं कर रहे हैं, यानी कि कोई उसके पास बैठा तो नहीं है। आजकल ज़रूरत ही नहीं है, आजकल वो अपने कमरे में बैठे हुए सौ दोस्तों के साथ चैटिंग कर रहा है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, जो काफ़ी खतरनाक हो सकता है उसकी पढ़ाई के लिए और फ्यूचर के लिए। फिर बाद में बच्चे बोलते हैं कि उन्हें कुछ याद नहीं रहता है, पढ़ाई ठीक से नहीं होती है, क्योंकि वो कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं। लेकिन वो कैसे कंसंट्रेट कर पाएंगे जब उनका फ़ोन दिमाग जो है smartphone में रहेगा। आजकल बड़ी बड़ी कंपनियों का हथियार बन गया smartphone, क्योंकि business ग्रो करने के लिए इसकी बहुत बड़ी ज़रूरत है। अब हम लोग यूज़र हैं, वो समझ नहीं पा रहे हैं कि हम किस जाल में फंसते जा रहे हैं। अभी भी वक्त है हमारे पास बर्बादी से बचने के लिए। हमारी ज़िंदगी सिर्फ नोटिफिकेशन में ही बर्बाद हो रही है। ज़्यादातर लोग तो ऐसे हैं जो mobile छेड़े बिना रह ही नहीं सकते, वो कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं। अरे शर्म आती है ये सोचकर कि हम आगे क्या करेंगे, लाइफ में क्या करेंगे। कोशिश ये करिए कि इसको बचने के कुछ तरीके अपनाइए। आज आपको मैं कुछ तरीके बताने जा रहा हूँ, इसका इस्तेमाल करिए, इंप्लीमेंट करिए, आपको लाइफ में काफ़ी help मिलेगी। स्टेप नंबर वन, जितनी भी ऐप्स आपके फ़ोन में है उसमें कुछ ऐप्स ऐसी होंगी जो आप बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करते हैं, उनको तो आप डिलीट कर दीजिए। जो ज़रूरी ऐप्स हैं उनको रखिए, क्योंकि उनके नोटिफिकेशन आपको आते रहेंगे जिनकी ज़रूरत नहीं है और आपको डिस्ट्रैक्ट करते रहेंगे। स्टेप नंबर दो, जो नोटिफिकेशन आपको रखने हैं उसी को ऑन रखिए, बाकी सबके नोटिफिकेशन ऑफ कर दीजिए, क्योंकि ज़्यादातर नोटिफिकेशन हमारे किसी काम के नहीं होते हैं, फिर भी वो हमें आते रहते हैं, वो डिस्टर्ब करते रहते हैं। स्टेप नंबर तीन, mobile की एक जगह फिक्स कर दीजिए, यानी कि mobile को अगर एक जगह रख देंगे उसके बाद आप उठने के लिए वहाँ जाएंगे, उसको अपने पास मत रखिए। और कोशिश ये करिए कि चैटिंग ना करके कॉल ही कर लीजिए, मुश्किल से आपकी एक मिनट या डेढ़ मिनट में बात खत्म हो जाएगी, लेकिन चैटिंग में आपका एक घंटा बर्बाद हो सकता है। Number four, smartphone free zone, यानी कि ऐसा कोई कमरा रखिए घर में जो smartphone नहीं होना चाहिए वहाँ पे, मतलब उस कमरे में कोई भी जाएगा smartphone लेके नहीं जाएगा। ये आपके मानसिक संतुलन के लिए काफ़ी ज़रूरी है। आने वाले टाइम में अगर कोई बीमारी हो जाती है तो उसका बहुत बड़ा नुकसान आपको ही होने वाला है। पांचवा नंबर है कि आप बेड से, बिस्तर से सोने के वक्त फ़ोन को पास बिल्कुल नहीं रखेंगे, उसको अपने पास रखेंगे तो आपका ही नुकसान है। उसको जितना कोशिश करिए बेड से दूर ही रखिए। ये कुछ तरीके मैंने सर आपको बताए हैं, इसको अपनाइए, इंप्लीमेंट करिए और ज़िंदगी में फ़ायदा उठाइए। क्योंकि कभी-कभी लगता है हम smartphone को यूज़ नहीं कर रहे, बल्कि smartphone हमें यूज़ कर रहा है। You should not be get getting utilized by the smartphone. तो प्लीज़ टेक केयर, अपना ध्यान रखिए। Thank you very much. जय हिंद।